अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें।
मास वेस्टिंग। तो आज हम इस चैप्टर में ये जानने की कोशिश करेंगे कि मास वेस्टिंग क्या होता है, जिसको हम Mass Movement भी बोलते हैं, डाउन स्लोप भी बोलते हैं। इसके कई नॉमेनक्लेचर हैं। तो चलिए बने रहे मेरे साथ to known about the mass wasting. इस चैप्टर में हम जो डिस्कस करने वाले हैं इसके अंदर हमारा रहेगा Mass Movement क्या होता है, इसके टाइप्स, इसके मेजर क्लासेस यानी कि मेजर क्लासेस और Mass Movement और लैंडस्लाइड यानी कि जो वृहत संचलन है इसके कितने प्रकार है, इसके कौन-कौन से टाइप है, क्लास है और लैंडस्लाइड क्या है। Mass movement, mass movement, mass movement को जानने से पहले हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो एक पहाड़ी एरिया है और इसके अंदर स्लोप है यानी कि ढलान है। इस ढलान के सारे ये जो मटेरियल है वो सारा का सारा जो है नीचे की तरफ यानी कि डाउनवर्ड के अंदर आ गया है, डाउन स्लोप के अंदर आ गया है। और ये यहाँ पर जो पहाड़ी है इसके फुट एरिया के अंदर जो है यहाँ पर ये जमा हो गया है। तो इसी को ही हम Mass Movement बोलते हैं। यानी कि इस प्रक्रिया के अंतर्गत सॉइल यानी कि जो मिट्टी है किसी भी भूखंड की ऊपरी सतह, ये देखिए यहाँ ये इसका जो ऊपरी पार्ट है, ऊपरी सतह से उसका जो आवरण, ठीक है, या जिसको हम रिगोलिथ बोलते हैं, मलबा बोलते हैं, सेडिमेंट्स बोलते हैं, वो गुरुत्वाकर्षण के कारण यानी कि ड्यू टू ग्रेविटी, ग्रेविटी के कारण ये जो है खींचकर नीचे आ जाता है। यानी कि एक तो ढलान भी है और साथ-साथ में ग्रेविटी भी है, और इसकी वजह से ये सारा का सारा जो मटेरियल है वो डाउन स्लोप में आ जाता है, ढलान के साथ लुढ़क कर नीचे आ जाता है, जो कि ऊपरी भाग से निम्न भाग यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ ये मूव करता है। इसी को हम जो है Mass Movement बोलते हैं। तो यहाँ हम जानने की कोशिश करेंगे तो mass movement also known as mass slope movement, mass wasting. It is the geomorphic process by which, ये एक ऐसी, अ, जो है जियोमॉर्फिक प्रोसेस है जिसके द्वारा soil, sand, regolith and rocks move down slope typically as a solid. एक सॉलिड के रूप में, एक ठोस पदार्थ के रूप में ये सॉइल है, सैंड है, रिगोलिथ है, रॉक्स है, ये पहाड़ी एरिया से नीचे की तरफ मूव कर जाते हैं। इसी को हम Mass Movement या मास वेस्टिंग या इसको स्लोप मूवमेंट और डाउन स्लोप भी इसको कहते हैं।
Factors that change the potential of the mass movement, यानी कि जो हमारा वृहत संचलन है इसको कौन कौन से फैक्टर्स इसको प्रभावित करते हैं, या मतलब यूँ कह सकते हैं कि इसको, इस प्रक्रिया को तेज करते हैं। तो सबसे पहले इसमें removal of the support from below to material, यानी कि यदि किसी मटेरियल का नीचे से सपोर्ट जो हट जाता है तो वो मैटर जो है या मटेरियल ऊपर से नीचे की तरफ मूव करता है। अब वो थ्रू नेचुरल और आर्टिफिशियल मीन्स, वो प्राकृतिक रूप से और कृत्रिम रूप से भी वो मटेरियल नीचे से उसका जो सपोर्ट हट सकता है। Increase in gradient and height of slope, gradient किसका, स्लोप का, और हाइट भी स्लोप की, यानी कि ग्रेडियंट का मतलब होता है ढाल प्रवणता। एक तो देखो ये ये लाइन है इसका ग्रेडियंट, और एक मैं ये लाइन खींचूं तो इसमें जो इस लाइन का जो ग्रेडियंट है वो ज़्यादा है, ढाल प्रवणता ज़्यादा है, यानी कि स्लोप इसका ज़्यादा है। हाइट जिसकी ज़्यादा होगी, यहाँ पर कोई भी मटेरियल धीरे धीरे लुढ़केगा, लेकिन यहाँ पर वो तेज़ गति से लुढ़क सकता है, या इस प्रकार से मान लीजिए प्लेन एरिया, तो यहाँ पर Mass Movement की प्रोसेस हमें देखने को नहीं मिलती। तो ढाल प्रवणता और ऊंचाई बढ़ने के साथ ये जो Mass Movement की प्रक्रिया है वो तेज़ होती है। Overloading through addition of material, कई बार ऊपर से मटेरियल और ज़्यादा आ जाता है जिसके कारण लोड बढ़ जाता है, और लोड बढ़ने से जो है वो नीचे की तरफ मूव कर सकता है। ओवरलोडिंग थ्रू हैवी रेनफॉल, कई बार पहाड़ी एरिया के अंदर जहाँ स्लोप्स होती है, ज़्यादा मात्रा के अंदर जब रेनफॉल हो जाती है, बारिश होती है, तो उस बारिश की वजह से वो मटेरियल लुब्रिकेंट हो जाता है और वो ढाल के अनुरूप जो है और साथ साथ में ग्रेविटी के कारण नीचे की तरफ मूव कर जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से एक जो मटेरियल है वो थोड़ा थोड़ा नीचे आ रहा है। रिमूवल ऑफ मटेरियल, मटेरियल का हटना। अकरेंस ऑफ अर्थक्वेक्स, अर्थक्वेक जब आता है तो क्या होता है कि हमारी पृथ्वी हिलती है, शेकिंग होता है उसके अंदर, और उसी शेकिंग की वजह से जो मटेरियल जो पहले से ही, चाहे वो हैवी रेनफॉल के कारण या वनों की कटाई के कारण वो लूज हुआ है, लूज हुआ मटेरियल जैसे ही अर्थक्वेक आता है तो धड़ धड़ करके नीचे गिर जाता है। Excessive natural seepage, natural seepage का मतलब होता है कि इसके अंदर पानी जो है हमारा रिस कर नीचे चला जाता है, जिसके कारण भी है जो कोई भी रॉक्स है या सॉइल है वो ढीली या गीली हो जाती है और इस प्रकार की जो रॉक्स है वो नीचे मूव कर जाती है। Heavy down, heavy down draw of the water, अधिक मात्रा में पानी का नीचे की तरफ आना, और इनडिस्क्रिमिनेट रिमूवल नेचुरल वेजिटेशन, जो हम प्राकृतिक <clears throat> जो हमारी वनस्पति है उसको हम रिमूव कर रहे हैं, काट रहे हैं, ठीक है, तो ये भी इसका एक कारण है। तो ये कुछ फैक्टर्स थे जो कि change the potential of the mass movement. Mass movement की जो पोटेंशियल है उसको चेंज करते हैं। पहले हो सकता है यदि ये चीज़ें पॉजिटिव में हो तो वो ना हो, लेकिन ये नेगेटिव में हो जाती है तो इसका मतलब है हमारा जो Mass Movement है वो इंक्रीज हो जाता है। और ज़्यादातर इस प्रकार की जो प्रक्रिया है वो हमें जो माउंटेन एरिया है वहाँ पर देखने को मिलती है। टाइप ऑफ Mass Movement, यानी कि, अ, there are two major classes of Mass Movement. जो हमारा वृहत संचरण है या जो हमारा Mass Movement है उसको हम दो कैटेगरी के अंदर क्लासीफाई कर सकते हैं, जिसमें पहली है हमारी स्लो Mass Movement. जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, स्लो Mass Movement, इसके अंदर जो Mass Movement होता है वो बहुत ही स्लो होता है और बहुत ही धीरे-धीरे इसके अंदर चलता है। तो यहाँ हम देख सकते हैं the occurrence of the slow mass wasting are visually imperceptible, more widespread and bring a greater volume of the materials down slope than the rapid mass wasting. यहाँ आपको मैं बता दूँ कि एक तो स्लो Mass Movement है और दूसरा हमारा है रैपिड Mass Movement. तो जो स्लो, जो स्लो Mass Movement है इसके अंदर जितना भी जो मटेरियल्स होता है वो हैवी होता है, बहुत ज़्यादा होता है और इसको हम मतलब नोटिस नहीं कर पाते हैं विजुअली, जो इम्परसेप्टिबल्स है ये, और ये कहीं ज़्यादा volume of material down slope than the rapid. Rapid से, रैपिड जो Mass Movement है उनसे कहीं ज़्यादा मटेरियल है जो इसके अंदर डाउन स्लोप की तरफ आता है। जो स्लो Mass Movement है इसके अंदर है क्रीप्स, मेन क्रीप्स को जिसको हम सर्पण या विसर्पण जिसको हम कहते हैं। तो क्रीप, जो क्रीप्स क्या होती है, the slowest and the least noticeable, ये बहुत ही स्लो, अ, होती है और इसको हम नोटिस नहीं कर पाते हैं। But most wide spread of the slow mass wasting categories is creep. Creep जो है यानी कि जो स्लो Mass Movement है इसके अंदर जो क्रीप है वो सबसे स्लोवेस्ट होती है। अब हम बात करते हैं कि जो स्लो Mass Movement है उसको फर्दर हम चार कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं। Depending upon the type of material involve the several type of creeps, यानी कि जो मटेरियल इसके अंदर जो इन्वॉल्व होता है उसके आधार पर हम इसको सॉइल क्रीप्स जिसको हम मृदा सर्पण कहते हैं, विसर्पण, टालस क्री जिसको हम ढाल मलबा या पाद मलबा भी कहते हैं, रोक स्क्रीप यानी कि इसके अंदर हम शैल विसर्पण को लेते हैं, एंड सोली फ्लक्शन में मृत्तिका सर्पण।
तो चलिए वन बाय वन इनको डिस्कस करते हैं, क्या है ये, किस प्रकार के मटेरियल इसके अंदर इन्वॉल्व है। हालाँकि यहाँ पर आप पिक्चर के द्वारा देख सकते हैं ये रॉक फॉल्स का है, ठीक है, और ये हमारा डेब्रीज जो फ्लो है, यहाँ पर ये रॉक स्लाइड्स हो रही हैं, इधर में डेब्रीज स्लाइड्स हो रही है, ये क्रीप्स है, इसके अंदर ये क्रीप्स का है, ये स्लम्प है, और यहाँ पर हमारा जो है ब्लॉक स्लाइड्स है। तो इसके अंदर नेक्स्ट हमारा है सॉइल क्रीप्स और रॉक क्रीप्स, यानी कि इस जो स्लो मूवमेंट है इसके अंदर दो कैटेगरी है हमारी, सॉइल क्रीप्स और रॉक क्रीप्स। सॉइल जो क्रीप्स होती है इसमें आपको मैं थोड़ा इंट्रोडक्टिव पार्ट इसका बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा बरसाती जल यानी कि जो हमारा रेनफॉल के टाइम में क्या होता है, जो सॉइल होती है वो लूज हो जाती है, यानी कि सॉइल के जो कण होते हैं वो लूज हो जाते हैं और इसके द्वारा फिर जो है और ग्रेविटी की वजह से, यानी कि ग्रेविटी के इफेक्ट की वजह से वो जो सॉइल है वो धीरे धीरे उसका जो मतलब जो आवरण होता है वो नीचे की तरफ यानी कि ढाल से नीचे की तरफ फिसलने लगता है और इसके बाद ये सारा का सारा जो मटेरियल है वो डाउन स्लोप्स के ऊपर जो है, मान लीजिए ये हमारा जो स्लोप्स है यहाँ पर जो इकट्ठा हो जाता है। तो इस प्रकार के मृदा जो संचयन है हमारी भूआकृति की जड़ों के चारों ओर, यानी कि जो हमारी ये जो लैंडस्केप है इसके चारों ओर जो है ये दीवारों के जो आधार होते हैं, ठीक है, जो हमारी जो वॉल्स होती है इसके साथ साथ, और ये कहीं कहीं निम्न भूमियों भूमि यानी कि जो जो लो एरियाज होते हैं इसके अंदर ये देखे जा सकते हैं, फील्ड हो सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि सॉइल जो क्रीप्स है it can be almost undetectables, ठीक है, इसको हम डिक्टेट पहले से नहीं कर पाते हैं। Normally found on the weather mountain slope. Weather mountain slope क्या होता है कि ऐसा जो माउंटेन स्लोप है जिसका जो ऊपरी जो आवरण है वो वेदर्ड हो चुका है या वो टूट फूट चुका है। Gravity force the material to slowly slide down. अब ग्रेविटी यानी कि जो गुरुत्वाकर्षण होता है उस मटेरियल को धीरे धीरे स्लोली स्लोली डाउन की तरफ यानी डाउन हिल्स की तरफ लेके आती है। And eventually the sign of the creeps become evident, और इस प्रकार हम जो क्रीप्स के जो एविडेंस इसमें देख सकते हैं। The tree trunks curved upward as creeps cause them to tilt down. यहाँ आप देख सकते हैं ये जो ट्री है ये डाउन स्लोप की तरफ यानी कि यहाँ से जो धीरे धीरे जो सॉइल है नीचे की तरफ मूव हो रही है ग्रेविटी की वजह से, तो हम इसको नोटिस नहीं कर पाते, लेकिन ये ये जो पहाड़ी एरिया के अंदर आप देख सकते हैं ट्री के जो ट्रंक्स है उसके उनके अंदर भी बेंडिंग पड़ गई है। इसी प्रकार से ये जो फेंसिंग जो लगी हुई है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये जितने भी जो पोल्स हैं या लकड़ी के जो खंभे वगैरह लगे हुए हैं ये धीरे धीरे डाउन हो गया। The fences, poles and hydro poles may also begin to lean down slope. तो ये भी क्या है, स्लोप की तरफ है, धीरे धीरे डाउन हो जाते हैं। तो इसके अंदर पहला हमारा था सॉइल क्रीप्स, जिसके अंदर सॉइल का जो ऊपरी जो पार्ट है वो हैवी रेनफॉल के अंदर ज़्यादा वेट हो जाता है और ग्रेविटी के कारण धीरे धीरे वो डाउन स्लोप की तरफ आ जाता है।
दूसरा हमारा इसके अंदर आता है रॉक क्रीप्स, यानी कि शैल विसर्पण जिसको हम बोलते हैं। अब जो जैसे कि सबसे पहले क्या होता है कि ये मान लीजिए हमारा कोई एक स्लोप्स है, इसके ऊपर ऊपर का जो पार्ट है यानी इसके अंदर जो मिट्टी थी वो तो धीरे धीरे इस आ गई, उसके बाद में फिर नंबर आता है शेल का, यानी कि जो हमारी रॉक्स होती हैं, मिट्टी का आवरण हटने के बाद में उसके बाद में फिर क्या होता है कि चट्टान की जो परत है वो दिखाई देती है, जिसको हम बेड रॉक्स बोलते हैं। इस आधार पर जो सेल का विखंडन होता रहता है, यानी कि पहले ये वाली टूट गई, फिर उसके बाद में फिर इसके ऊपर वेदरिंग होगी, या ये जो स्लोप्स है धीरे धीरे डाउन जो है चलता जाता है। तो इस प्रकार से क्या होता है कि जो हमारी जितनी भी जो ये क्रीपिंग्स है या इसके जो जो एजेंट्स है, यानी कि जो हैवी रेनफॉल है, जो हमने फैक्टर्स अफेक्टिंग डिस्कस किए थे, उनके प्रभावशील जो है धीरे धीरे ये जो मिट्टी है नीचे की तरफ बढ़ती जाती है और ढाल से फिर नीचे सरकने लगती है। अर्थात यानी कि जो हमारी सब सॉइल्स है वो बेड रॉक की जो परत है वहाँ तक पहुँच जाती है, निम्न ढाल की ओर विसर्पण होने लगता है। यहाँ आप देख सकते हैं इस एरिया के अंदर भी ये मतलब जो है हमारी जो रॉक्स है वो किस प्रकार से नीचे की तरफ जो है डाउन हो रही है। यहाँ पर इलेक्ट्रिक जो पोल्स है वो टिल्ट हो गए हैं, ये वाला भी, और इधर में हमारा ये जो है जो ट्री है वो भी टिल्ट हो गया है। आप देख सकते हैं जैसे जैसे कोई रॉक्स जो है नीचे की तरफ, ये देखिए ये यहाँ पर डायरेक्शन दिया गया है कि रॉक जैसे जैसे नीचे आती है तो इसके अंदर ये जो हाउस बना इसके अंदर भी क्रैक्स पड़ गए हैं। ये देखिए यहाँ पर जो क्रैक्स है तो ये इसी का कारण है। A form of the slow flowage in rock materials evident in the downslope, bending of the layers of the bedded or the floated rocks, and in the slow downs slope migration of the large blocks of the rocks away them from their parents outcrops. यानी कि इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो रॉक्स है, पूरी की पूरी जो रॉक्स है, जो सेल है जिसको हम बोलते हैं, वो धीरे धीरे डाउन की तरफ आती है, जिसकी वजह से ट्री के अंदर बेंडिंग पड़ना है या इलेक्ट्रिक पोल जो है टिल्ट होने हैं, और इसी प्रकार से हमारा जो हाउसेज है उसके अंदर क्रैक्स आना है। These are the some signs of the rock creeps. तो ये तो था हमारा रॉक क्रीप्स यानी कि इसमें सेल विसर्पण। उसके बाद में हमारा आता है इसके अंदर दो सॉलिफ्लेक्शन और टालस क्रीप। सॉलिफ्लेक्शन का होता है मृत्तिका सर्पण। इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ टालस यानी कि क्रीप्स। टालस और इसको स्क्री भी बोलते हैं, स्क्री, इसको पाद मलबा, ढाल मलबा भी बोलते हैं। एक्चुअली में इसका नाम ही मलबा है। तो जो जितने भी सेडिमेंट्स होते हैं, ठीक है, talus is a collection of the broken rocks. ये देखिए जो चट्टान टूट जाती है, टूटने के बाद उसके जो मटेरियल जो बचते हैं, ठीक है, जो रिमेन्स रहते हैं, वो क्या होते हैं, fragmented at the base of the cracks. तो इससे क्या होता है कि जो टूटे फूटे जो कण होते हैं किसी चट्टान के, वो क्या है, जो बिखरे हुए होते हैं, वो सारे के सारे स्लोप्स के अकॉर्डिंग, किसी ढाल के अकॉर्डिंग बहते हुए या लुढ़कते हुए नीचे आ जाते हैं। तो जो मलबा, जो सेडिमेंट्स होता है, उसी को हम जो है टालस बोलते हैं या टालस क्रीप्स बोलते हैं। जैसे कि the talus is a collection of the broken rocks fragments at the base of the cracks. अब ये देखिए माउंटेन्स, क्लिफ्स, वैल्केनोस और the valley shoulders that has accumulated through the periodic rock falls from the adjacent cliff falls, uh, faces. The landform associated with these materials are often called talus deposit. तो यहाँ आप देख सकते हैं, मान लीजिए ये कोई ढाल है, ठीक है, और इधर से ये जो आ, मतलब ये कोई रॉक्स जो है वेदर्ड हो गई है इस प्रकार से। वेदर्ड होने के बाद में इसका जो मटेरियल्स है वो जब यहाँ इस इधर इकट्ठा हो जाता है इस प्रकार से, तो इसको हम बोलते हैं टालस या पाद मलबा या ढाल मलबा, ठीक है। यानी कि जो मलबा होता है, जो सेडिमेंट्स होते हैं, जो डेब्रीज रॉक सैंड्स होते हैं, वो स्लोप्स के अकॉर्डिंग ढाल के नीचे आकर डिपॉजिट हो जाते हैं, उसी को हम बोलते हैं टालस या स्क्री। इसके बाद में दूसरा हमारे इसके अंदर जो आता है सोलिफ्लेक्शन। जो सोलिफ्लेक्शन है इसके अंदर दो वर्ड्स हैं, जिसके अंदर सॉयल और फ्लो। इसका जैसे कि सॉयल और फ्लो, यहाँ एक्चुअली में ये सॉयल का ही फ्लो है, जिसका अर्थ होता है मिट्टी का प्रवाह, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है कि इस प्रकार की जो एक्टिविटी है ज़्यादातर हमें जो कोल्ड जो एरियाज होते हैं, यानी कि शीत जलवायु वाले जो एरिया होते हैं, उन एरिया के अंदर देखने को मिलते हैं, जहाँ पर काफ़ी जो प्रचुर मात्रा के अंदर जो स्नोफॉल होता है, यानी कि हिमपात होता रहता है, और शीत ऋतु में भूमि पर जो है वो बर्फ़ की चादर सी छा जाती है। और जैसे जैसे फिर आगे जो है गर्मी का मौसम आता है तो पिघल जो है वो जो जो हिम है, यानी कि जो स्नो है, वो धीरे धीरे मेल्ट होनी शुरू हो जाती है, पिघलनी शुरू हो जाती है। पिघलने के पश्चात की कुछ जो क्षेत्रों के अंदर जो हिम है, यानी कि जो आइस है, वो बची रहती है, वो पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो पाती है। तो ऐसे क्षेत्रों में जो है मिट्टी का जो है सर्पण, यानी कि इसमें सोलिफ्लेक्शन की जो प्रोसेस होती रहती है। आर्कटिक जो वृत्त हमारा जो आर्कटिक जो सर्कल है, इसके चारों ओर यानी कि टुंड्रा प्रदेशों में परमानेंट फ्रॉस्ट यानी कि परमा फ्रॉस्ट पाई जाती है, स्थायी तुषार भूमि के क्षेत्रों के अंदर जब ग्रीष्म ऋतु के अंदर वो मेल्ट हो जाती है, ऊपर की जो बर्फ़ जो है मेल्ट हो जाती है और नीचे की एज it is पड़ी रहती है, तो उसके अंदर जो सोलिफ्लेक्शन की प्रोसेस है शुरू होती है। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जैसे कि स्नोफॉल की वजह से जो नीचे की जो सॉइल्स है वो सेचुरेटेड हो जाती है, सेचुरेटेड मतलब संतृप्त हो जाती है, जिसके अंदर और जो है वाटर या ह्यूमिडिटी नहीं समा पाती है, जिसके कारण वो मिट्टी धीरे धीरे जो ढाल के अकॉर्डिंग खिसकना शुरू कर देती है, उसी को हम सोलिफ्लेक्शन बोलते हैं। यहाँ देख सकते हैं also include in this category is solifluction. यहाँ पर सोलिफ्लेक्शन का एक एग्जांपल दिया गया है।
Which involves the slow down slope. Slow slow तो है ही डाउन स्लोप, यानी कि ढाल के अनुसार जो है मूवमेंट करना। The flowing slope mass to the fine grained rocks debris saturated और लुब्रिकेटेड विद द वाटर. ये देखिए यहाँ पर भी लुब्रिकेटेड और सैचुरेटेड जो वर्ड आए हैं, इसका मतलब है जो वाटर पूरी तरह से, सॉरी जो सॉइल है वो पूरी तरह से सैचुरेटेड हो जाती है, और सैचुरेटेड होने के कारण उसके अंदर जो स्मॉल स्मॉल या फाइन जो ग्रेन्स होते हैं, ठीक है, रॉक्स के, वो डाउन स्लोप की तरफ मूवमेंट करना शुरू कर देते हैं। So this process is quite common in the most temperate areas where the surface melting of the deeply frozen grounds and long continued rain respectively occur frequently. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस प्रकार की जो प्रोसेस है वो हमें टेम्परेट एरिया के अंदर या ज़्यादातर डीपली जो फ्रोजन एरिया होते हैं उन एरिया के अंदर ये देखने को मिलती है। When the upper portion get saturated, उसका ऊपरी जो भाग है सैचुरेटेड हो जाता है, and when the lower part are impervious, impervious यानी कि उसके अंदर जो पानी नहीं पहुंच पाता है या इम्पोरस होती है वो, जिसके अंदर पानी नहीं जाता है, to the water percolate the flowing occur in the upper part. तो ऊपरी जो भाग है वो सैचुरेटेड होने की वजह से वो फ्लोटिंग होता रहता है, इसी को हम बोलते हैं सोलीफ्लेक्शन। सो ये चार पार्ट थे सोलीफ्लेक्शन के अंदर, जिसके अंदर ये स्लो मूवमेंट के अंदर सोलीफ्लेक्शन है, टालस स्क्री है, ये सॉइल क्रीप्स है और इसमें रॉक्स क्रीप्स है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं सोलीफ्लेक्शन का आप एग्जांपल, जिसमें ऊपर की जो मिट्टी है या सॉइल्स है वो धीरे धीरे फ्लो हो रही है नीचे की तरफ, क्योंकि ये ज़्यादातर पहाड़ी एरिया या ऐसे एरिया के अंदर होती है जहाँ पर हिम या जो आइस है वो परमानेंटली जमी रहती है और सर्दियों के अंदर यानी कि गर्मी जैसे जैसे आती है मेल्ट, आइस मेल्ट होने के बाद ऊपर की जो लेयर है वो सेचुरेटेड होने के कारण वो फ्लो उसके अंदर होता रहता है, डाउन की, डाउन स्लोप की तरफ वो फ्लो चलता रहता है। ये देखिए यहाँ पर टालस या स्क्री जिसको पाद या ढाल मलबा बोलते हैं, ये देखिए किस प्रकार से जो पूरा का पूरा जो मलबा है वो लुढ़क कर जो है, जो वेदर्ड जो रॉक्स होती है उसका जो मलबा है धीरे धीरे छोटे बड़े कण जितने भी है सारे के सारे जो है आकर यहाँ गिरिपथ क्षेत्र के अंदर या माउंटेन एरिया के अंदर या फुट हिल्स के अंदर आकर जमा हो जाते हैं। इसी को हम बोलते हैं स्क्री। रैपिड Mass Movement, जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है, रैपिड का मतलब है जो तीव्र गति से या द्रुत गति से या जल्दी से जो Mass Movement होता है उसको हम बोलते हैं rapid Mass Movement. In rapid Mass Movement the perceptible motion occur, यानी कि जल्दी से इसके अंदर जितनी भी जो गति होती है वो जल्दी से हो जाती है। तो इसके अंदर यदि हम बात करते हैं जो हमारा रैपिड जो Mass Movement है, इसके अंदर आता है हमारा जो है अर्थ फ्लो, और इसके अंदर फिर आता है हमारा लैंडस्लाइड, लैंडस्लाइड के अंदर फिर आगे कैटेगरी है, फिर हमारा इसमें earth slide and mud flow, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अर्थ फ्लो के अंदर। अर्थ फ्लो का मतलब होता है कि मृदा का प्रवाह, जिसको हम बोलते हैं मृदा का प्रवाह, यह एक ऐसा वृहत संचलन है रैपिड Mass Movement की कैटेगरी के अंदर। इसमें ढाल के ऊपरी भाग का जो सेल है, यानी कि सेल पदार्थ, वर्षा के जल के स्नेह से, स्नेह मतलब लुब्रिकेंट होने से और साथ साथ में ग्रेविटी की वजह से खींचकर उस ढाल के निचले भाग की ओर फिसलता रहता है। यहाँ देखिए, the movement of water saturated clay और silty earth material down low angles terrace और hill side is known as earth flow. यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस पिक्चर के अंदर तो ये जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है जहाँ पर जो है सैचुरेटेड सॉइल की वजह से या पानी के अधिक लुब्रिकेंट हो जाने के साथ साथ ग्रेविटी के प्रभाव के कारण ये जितना भी जो मटेरियल है ये जल्दी से यहाँ नीचे आकर फुट हिल्स के अंदर जमा हो गया है। इसको हम बोलते हैं earth flow. An earth flow और earth flow is a down slope viscous flow of the fine grain. Viscous होता है पूरी तरह से ये, मतलब ये बिल्कुल ही आप कह सकते हैं लिक्विड नहीं है, थोड़ा सा, अ, मतलब चिपचिपा जिसको हम बोलते हैं। Flow of the fine grain, छोटी छोटी जो, अ, ग्रेन होती है, मतलब जो हमारा जो सैंड होती है वो fine grain materials that have been saturated with water and move under the pull of gravity. तो यहाँ आप दोबारा इसको समझने की कोशिश कर सकते हैं कि ग्रेविटी के प्रभाव के कारण, यानी कि जो छोटे-छोटे कण होते हैं हमारे जो मटेरियल्स होते हैं या सेडिमेंट जिसको हम बोल सकते हैं, वो जब सैचुरेटेड हो जाते हैं, सैचुरेटेड का मतलब वो जब संतृप्त हो जाते हैं वाटर के साथ, तो स्लोप के द्वारा ग्रेविटी के प्रभाव के कारण वो नीचे की तरफ आ जाते हैं। It is an intermediate type of mass wasting that between that is between downhill screes and mud flow. ये मड फ्लो और डाउन जो हिल क्रीप्स होते हैं उसके बीच का एक बीच की एक कैटेगरी के रूप में हम इसको देख सकते हैं। दूसरा हमारा इसके अंदर आता है लैंड फ्लो। लैंड फ्लो जिसके अंदर हम उसको बोलते हैं, अ, भूस्खलन। कई बार आप लोगों ने ये वर्ड सुना होगा, लैंड जो लैंडस्लाइड हो गई है, ठीक है। तो पहाड़ी एरिया के अंदर इस प्रकार की जो घटनाएँ हैं वो होती रहती हैं। तो लैंड जो स्लाइड्स होती हैं इसमें जो रिगोलिथ यानी कि जो मटेरियल्स होते हैं या जो बेड रॉक्स के वे मतलब वृहत संचलन जो गुरुत्व शक्ति यानी कि ग्रेविटी के प्रभाव के कारण ढाल के ऊपरी भाग से नीचे की ओर होते हैं। तो पर्वतीय क्षेत्रों में जब भूस्खलन प्राय होता रहता है ये, ठीक है, और ये कॉमन, अ, चीज़ें हैं। तो कई बार क्या होता है एकदम से हैवी रेनफॉल आ गई तो उससे क्या होता है सारा का सारा जो मलबा है एकदम से नीचे की तरफ आता है और काफ़ी जो है इसे जान माल की भी हानि होती है। The movement of down slope of mass rock, यानी कि मास रॉक यहाँ पर मतलब पूरी की पूरी एक रॉक्स है वो भी आ सकती है। डेब्रिस यानी कि जो, अ, मलबा है वो, अर्थ, भूमि या सॉइल। तो landslide occur when the gravitational and other type of shear stress, ठीक है, shear stresses within a slope exceed the shear strength, shear strength मतलब resistance to the shearing of the material that form the slope. यानी कि कई बार क्या होता है कि एक जो ढाल होती है इसके ऊपर जो मटेरियल होता है वो इस ढाल के साथ में चिपका रहता है, तो कई बार ये जो जिसको हम बोलते हैं मतलब सीयर, इसकी जो सीयर स्ट्रेंथ होती है जब ये कई बार वीक हो जाती है तो पूरा का पूरा जो मटेरियल है वो डाउन स्लोप के साथ साथ यानी कि ढाल के अकॉर्डिंग गुरुत्व प्रभाव के कारण यानी कि जो हमारी ग्रेविटी है उसके प्रभाव के कारण पूरा का पूरा जो अर्थ है या जो बहुत बड़ी जो लैंड मास है, कोई डेब्रीज है, वो सारी की सारी डाउन स्लोप पर आ जाती है। इसी को हम बोलते हैं लैंड स्लाइड्स। यहाँ आगे हम देख सकते हैं टाइप ऑफ लैंडस्लाइड्स, यानी जो भूस्खलन होता है उसके अलग अलग प्रकार है, जिसके अंदर पहला हमारा है जो है रॉक स्लाइड, रॉक स्लाइड है, फिर स्लम्पिंग है, उसके बाद में रॉक फॉल है और डेब्रिज स्लाइड है। तो इसके अंदर हम इनको देख सकते हैं, यहाँ पर ये अलग अलग इसमें पिक्चर्स के द्वारा भी आप इसको देख सकते हैं टाइप ऑफ लैंडस्लाइड्स, जिसमें जैसे हम पहला है ये हमारा जो रॉक स्लाइड्स है, ये रॉक फॉल है, इसके अंदर जो चट्टानों, जो बड़ी बड़ी चट्टानों के जो टुकड़े हैं वो टूट कर नीचे गिर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में फ्लो है, ये यहाँ पर जो है पूरा का पूरा मिट्टी का जो एक बहुत बड़ा भाग नीचे की तरफ आ जाता है। ये है टोपल, मतलब ऊपरी भाग से कोई बड़ा सा ब्लॉक टूट कर सीधा लुढ़क कर नीचे आ जाना, ठीक है। और ये रोटेशन फॉर्म में आती है जिसके अंदर जो स्टेप्स बन जाते हैं, ये देखिए ये धीरे धीरे यहाँ पर स्टेप्स का ओरिजिन हुआ है। और ये रील्स और गली है जिसके अंदर एक गली के द्वारा एक नालियों के द्वारा जो है ओरिजिन होता रहता है। और ये सीपेज है, ठीक है, सीपेज और पोस्ट वेंडिंग। तो ये कुछ टाइप्स हैं जो टाइप्स ऑफ लैंडस्लाइड्स कैटेगरी के अंदर आते हैं, जिसमें मुख्य हमारे हैं rock slide, slumping, rock fall and debris. Rock slide, यहाँ हम बात करेंगे रॉक स्लाइड और स्लम्पिंग दोनों की। तो ये है हमारा रॉक स्लाइड। रॉक स्लाइड जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है कि इस प्रक्रिया में एक शैल खंड यानी एक बहुत बड़ा जो हमारा रॉक्स का कोई टुकड़ा है वो पर्वतीय क्षेत्रों से धीरे धीरे ढाल के नीचे मूवमेंट करता हुआ, बेंडिंग करता हुआ, बेंडिंग जो प्लेन है यानी कि जो ढाल है उसके साथ साथ में लुढ़कता हुआ एक एकदम से नीचे आ जाता है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, रॉक स्लाइड बोलते हैं। ए ब्लॉक ऑफ रॉक्स, यहाँ पर देख सकते हैं ब्लॉक्स ऑफ रॉक्स का मतलब है सेल का कोई एक बड़ा खंड, slides along the slope from the high to low, यानी कि मान लीजिए ये हमारा पहाड़ी एरिया है, यहाँ पर जो है एक बहुत बड़ा ये जो ब्लॉक्स का जो है ये यहाँ पर फिर इधर नीचे आ गया, ठीक है, और फिर ये नीचे आ गया। इस प्रकार से ये बेंडिंग जो, जो रॉक्स होती है उसके सारे सारे ये जो टुकड़ा है वो टूट कर नीचे गिर जाता है, जो हाई से लो की तरफ जाता है। तो a rock slide is a type of landslide occurring when a mass of the rocks move quickly down slope in mountainous region. ज़्यादातर ये जो माउंटेनियस एरिया के अंदर जहाँ स्लोप्स ज़्यादा होता है या यानी कि ढाल ज़्यादा होता है, उस एरिया के अंदर इस प्रकार की घटनाएँ होती रहती है। इसके बाद में हमारा ये स्लम्पिंग, जो स्लम्पिंग जिसको हम अवसर्पण भी बोलते हैं, अवसर्पण। तो इस प्रकार के भूस्खलन में सेलों का कर्तन होता है। कर्तन का मतलब शियरिंग होता है, अर्थात एक सेल ब्लॉक अपने मूल स्थान से, जैसे कि यहाँ पर जो है कोई सेल ब्लॉक है वो अपने मेन स्थान, मेन मेन मूल इसका यहाँ था, यहाँ से हटकर ये नीचे आ गया, ये फिर यहाँ से नीचे आ गया, फिर इधर से ये नीचे आ गया, इधर से ये नीचे आ गया, यानी कि अपने मूल स्थान से विदारित, विदारित का मतलब डिस्प्लेस होकर ढाल के अकॉर्डिंग निचले भाग में रोटेशन करते हुए, यानी कि घूर्णन करते हुए ये नीचे की तरफ आते हैं। तो इस प्रक्रिया में मेनली क्या होता है कि जो सेल खंड होता है वो विसर्पण घूर्णन गति से वक्रित, यानी वक्र का मतलब ये, ये मतलब ऐसे रोटेशन रूप में नीचे की तरफ आता है। और इसमें जो विसर्पण तल होता है, विसर्पण तल मतलब जैसे ये जिसके सहारे ये जो स्लाइड्स करते हैं, इस तल के सहारे जो है ढाल काफी नीचे की तरफ जो है आता है। अब यहाँ देखिए कोई भी चट्टान आए तो यहाँ पर ये रोटेशन में आ रही है, इधर से में ये इधर में आएगी, ये इधर में आएगी, ठीक है, ये इधर में आएगी, तो एक रोटेशन फॉर्म के अंदर इसके अंदर चलता रहता है, जिसको हम बोलते हैं स्लम्पिंग। तो ये था हमारा स्लम्पिंग। तो इसके अंदर हम और बात आपको बताएँ कि जो अवसर्पण की जो क्रिया है ज़्यादातर इसके अंदर घूर्णन गति से होती है। अभी ये ध्यान रखना, rotation in in slumping the rotation is main process through which rocks blocks can be move out from the highest to the lower part. तो इस प्रकार का जो विसर्पण है इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे हमारे जो कोची के निकट और पूर्वी घाट पर चेन्नई और विशाखापट्टनम के बीच कई स्थानों पर ऐसा पार्ट हमें देखने को मिलता है। उड़ीसा के पूर्वी तट पर भी ऐसी काफ़ी बहुत सारी जो है जो लैंड फॉर्म्स हमें देखने को मिलते हैं जो स्लम्पिंग के कारण का ओरिजिन हुआ है। इसके बाद में फिर हमारा आता है इसके अंदर जो डेब्रिस, स्लाइड्स और एवालांसेस और फ्लो जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, debris slides. The rapid transport of mixture of the soil, इसके अंदर क्या होता है, mixture of soil, rocks and vegetation. इसके अंदर मतलब रॉक्स भी होगी, सॉइल भी होगा, वेजिटेशन भी होगा, ठीक है, ये सारे एक जो मिक्सचर रूप में, एक मिश्रित रूप के अंदर down a moderate to the steep slope, यानी कि ये मॉडरेट से लेकर स्टीप स्लोप की तरफ जो है धीरे धीरे नीचे की तरफ आ जाते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, डेब्रिस स्लाइड है, एवालांसेस या फ्लो के रूप में इसको हम जानते हैं, ठीक है। तो डेब्रिस स्लाइड्स, एवालांसेस और फ्लो क्या होता है, इसके अंदर रॉक्स, सॉइल्स एंड वेजिटेशन वो मिक्स जो एक मिक्स मटेरियल के रूप में वो डाउन स्लोप की तरफ मूव करते हैं। इसके बाद में हमारा इसके अंदर एक है मड फ्लो।
मड फ्लो यानी कि जिसको हम पंक प्रवाह भी बोलते हैं। तो mud flow are the most fluid rapid flow of the mud, यानी कि इसके अंदर जो कीचड़ होता है, जिसको मड को पंक बोलते हैं, कीचड़ बोलते हैं, ये फ्लूइड होता है। और rapid flow of mud usually mixture with the rocks and other debris down hills. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर ये मड फ्लो का एग्जांपल इसके अंदर दिया है। और दूसरा एग्जांपल मैं आपको बता दूँ कि जहाँ कई बार क्या होता है, यहाँ पर ये अर्थ फ्लो है, ठीक है, ये स्लम्प है जिसके अंदर जो है जो, जो ब्लॉक्स है वो रो, रोटेट करते हुए नीचे की तरफ ऐसे मूव आउट कर रहे हैं, ठीक है। ये रॉक फॉल है जिसके अंदर चट्टान जो टूट कर नीचे गिर जाती है। डेब्रिज एवालांसीज है, इसके अंदर जो, जो हमारा सेडिमेंट्स होता है वो पहाड़ी एरिया से नीचे की तरफ मूव करता है। तो मड फ्लो के अंदर यदि हम बात करें तो जैसे कि माउंटेन एरिया के अंदर जब कोई रिवर्स जब प्लेन एरिया के अंदर एंटर करती है तो वो अपने साथ बहुत सारा जो मटेरियल है वो नीचे मतलब ऐसे एक जो फैन के रूप में नीचे स्प्रेड कर देती है। तो ये इसको हम पढ़ेंगे आगे जब हमारा रिवर का जो वर्क की बात करेंगे, रिवर के इरोजनल वर्क या डिपोजनल, तब उसके अंदर जो हम पढ़ेंगे इसमें कि बहुत सारे जो जो नदियाँ हैं वो जब पहाड़ी एरिया से निकलकर नीचे की तरफ फ्लो करती है तो वो मड फ्लो करती है, जिससे जो पंख का प्रवाह होता है, जिससे हमारा एलुवियल कॉन और एलुवियल फैन जो बनते हैं। तो ये ज़्यादातर अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों के अंदर होता है, जहाँ पर जो रॉक्स होती है वो सैचुरेटेड हो जाती है और अपने मूल स्थान से ढाल की तरफ जो है नीचे की तरफ होकर बिल्कुल मतलब जल्दी से ये क्विकली से, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है, काफ़ी ये फ्लूइड होता है और जिसके कारण जो ढाल के अकॉर्डिंग नीचे आकर वो डिपॉजिट हो जाती है। तो इसमें बहुत सारे जो है मटेरियल्स यानी कि जो लैंड फॉर्म्स है उनका जो ओरिजिन करते हैं, जैसे कि लैंड फ्लो की बात करें हम उसके अंदर तो एक हमारा इसमें आता है कि फैन है, एलुवियल कॉन है, ठीक है। तो चप्पाकार जो भू आकृतियाँ होती है, जो आर्क्यूट्स होती है, इनका अवशिष्ट होता रहता है और आगे चलकर ये फिर जो है एक नए जो लैंड फॉर्म्स का ओरिजिन करती है। तो ये तो था हमारा इसके अंदर डेब्रिस और mud flow, debris slide, avalanches, ठीक है, एंड फ्लो। तो थैंक यू. ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।